पाकिस्तान की लड़की से प्यार और वीडियो कॉल से शादी के मामले में नया ट्विस्ट सामने आया है।
रहमान की पहली बीवी ने कतर से फोन पर ट्रिपल तलाक देने का आरोप लगाया है और सरकार से इंसाफ की गुहार लगाई है।
पाकिस्तान वाले प्यार में नया ट्विस्ट, mehwish के लिए छोड़ा बीवी का साथ, फरीदा को फोन पर दिया ट्रिपल तलाक। चूरू जिले के रहमान ने जिस पाकिस्तान वाले प्यार के लिए बॉर्डर लांघ कर बीवी से बेवफाई की और उसे फोन पर ट्रिपल तलाक कहकर अकेला छोड़ दिया, उस पत्नी ने भी ससुराल और समाज की सीमाएं तोड़कर मासूमों को हक दिलाने की ठानी है। mehwish के भारत आने के बाद हनुमानगढ़ में रह रही फरीदा के सब्र का बांध टूट गया। फरीदा अपने पिता के साथ सीधे थाने पहुंच गई। उसने रहमान और ससुराल वालों के खिलाफ दहेज प्रताड़ना के साथ 3 तलाक का मुकदमा दर्ज करवा दिया है।
बहादरा की बेटी फरीदा है। ये फरीदा का विवाह 2011 में गांव पिथीसर जिला चूरू के निवासी रहमान के साथ हुआ था। आज उसी रहमान ने फरीदा को और अपने बच्चों को धोखा देते हुए एक पाकिस्तानी महिला के साथ विवाह करने की वीडियो जारी कर।
फरीदा का कहना है कि 17 मार्च 2011 को चूरू जिले के पीतीसर गांव के रहने वाले रहमान खान से उसकी शादी हुई थी। शादी के कुछ समय बाद रहमान विदेश चला गया। उसने रहमान के बिजनेस के लिए परिवार की ज्वेलरी तक बेच दी। फिर अचानक एक साल पहले रहमान के पाकिस्तानी महिला से संबंध के बारे में पता चला। विरोध किया तो ससुराल वालों ने उसे प्रताड़ित करना शुरू कर दिया। इस बीच वो अपने पिता के यहां आ गई। कुछ दिन बाद रहमान ने भी फोन पर 3 तलाक कहकर पल्ला झाड़ लिया। फरीदा ने रहमान की बीवी होने का दावा करने वाली mehwish को पाकिस्तानी जासूस बताया है। वहीं फरीदा के पिता ने सरकार से इंसाफ की गुहार लगाई है।
जी सर, मेरा कहना यही है कि मुझे मेरे बच्चों का मेरे बेटे का हक चाहिए, मेरे बच्चों का मेरे बेटे का हक चाहिए। सरकार से निवेदन है मेरी कि ये जो मामला चल रहा है, जो पाकिस्तान से लड़कियां आती है, शादी करती है, एक दूसरी लड़की की जिंदगी बर्बाद करी आप। मैं सरकार से गुजारिश करता हूँ कि इसके लिए कोई न कोई हल निकाले ताकि दूसरे बच्चे की जिंदगी खराब ना हो।
27 जुलाई को पाकिस्तान के लाहौर से चूरू पहुंची mehwish का दावा है कि उसने पीतीसर गांव के रहमान से वीडियो कॉल के जरिए शादी की है, फिर सऊदी अरब के मक्का में निकाह कर लिया। वो रहमान के कहने पर टूरिस्ट वीजा लेकर ससुराल को जानने समझने आई है।
पाकिस्तान से बॉर्डर से आई हूँ, तो मुझे इधर आके बहुत अच्छा लगा। पहले हम पुलिस स्टेशन गए हैं, उधर मेरे पेपर वगैरह उन्होंने देखे हैं। उसके बाद मैं अपने ससुराल आई हूँ, तो मैंने अपने इधर खाना भी बना के अपने ससुराल को खिलाया, अपने ससुर को खिलाया है और मुझे सब बहुत अच्छे लगे हैं, बहुत प्यार मिला है मुझे इनसे।
सवाल फिर वही है, पहले सीमा और अब mehwish. पाकिस्तान से आखिर दो बच्चों के पिता से शादी करने को तैयार क्यों हुई? दूसरा ये कि जब उसका पति कुवैत में है तो उसे हिंदुस्तान आने की जरूरत क्यों पड़ी? पुलिस मामले की जांच में जुटी है। देखना होगा मोहब्बत का ये फसाना कौन से अफसाने गढ़ता है। Bureau report, News18 Rajasthan.
और पाकिस्तान से आई बहू mehwish अपने ससुराल में खूब काम कर रही है
और अपने सास ससुर का पूरा ख्याल भी रख रही है। mehwish को राजस्थान आए 1 से 2 दिन ही हुए हैं, लेकिन वो अभी से राजस्थानी पकवान बनाने लगी हैं।
और अपने सास ससुर को गर्मा गर्म रोटियां भी खिला रही हैं। देखिए रिपोर्ट।
प्यार मोहब्बत से रहे, ठीक है, मैं उसके साथ रहना पसंद करती हूँ। वो।
दिल में रहमान बिंदनी फ्रॉम पाकिस्तान, एक और सीमा पार इश्क चढ़ा परवान। पाकिस्तानी बहू बनाए राजस्थानी पकवान। पहले पाकिस्तान से सीमा आई, अब mehwish. पूरे देश में एक और पाकिस्तानी बहू की खूब चर्चा हो रही है। पाकिस्तान से आई mehwish का गृह प्रवेश तो हो ही चुका था, लेकिन अब उसने घर भी संभाल लिया है। चूरू के पीथीसर गांव में अपने ससुराल में mehwish फुल ऑन देसी अंदाज में नजर आई। mehwish अपने ससुराल में सारी जिम्मेदारियां निभाते हुए अपने सास ससुर का पूरा ख्याल रख रही है और उनकी सेवा में कोई कमी नहीं रख रही।
अपने ससुराल में mehwish ने देसी अंदाज में राजस्थानी खाना बनाया और अपने सास ससुर को गर्मा गर्म रोटियां बनाकर खिलाई। सास ने उसे राजस्थानी मतीरी, टिंडसी और ग्वार की फली की सब्जी बनाना सिखाया। वहीं mehwish ने परिवार के लिए चाय भी बनाया। mehwish को ससुराल में खूब प्यार मिल रहा है और अब उसे कुवैत में रह रहे रहमान का भारत में आने का इंतजार है।
अभी रहमान इधर आएंगे 15-20 दिन तक, क्योंकि उन्होंने खुद मुझे बोला है वो आ रहे हैं। उन्हें भी दिल है मुझे मिलने का, मेरा भी दिल था। इंशाल्लाह वो आएंगे। हमने कुछ गलत नहीं किया है, हमने निकाह किया है।
कब किया था निकाह और किस तरह हुआ था निकाह?
हमने पहले ऑनलाइन किया है अदालत में, उसके बाद जाके हमने सऊदी अरब में की है।
इधर पाकिस्तान की दुल्हन को पाकर परिवार के लोग खुश भले ही हों, लेकिन इनकी मुश्किलें भी बढ़ती जा रही हैं। mehwish से निकाह करने वाला दो बच्चों का पिता रहमान अभी कुवैत में है और mehwish पीथीसर में। वहीं हनुमानगढ़ के भादरा में रह रही रहमान की पहली पत्नी फरीदा ने रहमान के खिलाफ दहेज प्रताड़ना का मुकदमा दर्ज करा दिया है। लेकिन इस पर mehwish का कहना है कि रहमान उसके शौहर है और अल्लाह ने उन्हें मिलवाया है।
मैं पाकिस्तान से वाघा बॉर्डर से आई हूँ, तो मुझे इधर आके बहुत अच्छा लगा। पहले हम पुलिस स्टेशन गए हैं, उधर मेरे पेपर वगैरह उन्होंने देखे हैं। उसके बाद मैं अपने ससुराल आई हूँ, तो मैंने अपने इधर खाना भी बना के अपने ससुराल को खिलाया, अपने ससुर को खिलाया है और मुझे सब बहुत अच्छे लगे हैं, बहुत प्यार मिला। मैं बिल्कुल ऐसी नहीं हूँ, मैं अपने, क्योंकि वो मेरे शौहर हैं, अल्लाह ने हमें मिलवाया है, हमारी जोड़ी अल्लाह ने बनाई है।
इधर इस पूरे मामले को लेकर रहमान की मां ने कहा कि पाकिस्तान से आई उसकी बहू उसे काफी पसंद है और उनका कहना है कि वो पाकिस्तानी बहू को भी अपनी बेटी की तरह ही प्यार देंगी।
मेरी बहू बहुत बढ़िया है, बहुत निवाजी पराजी है। अब गलत दुनिया बोले गया तो गीड़िया में चढ़ी है तो सब कुछ करेड़ी है। मैं 2 साल बात करी हूँ इसको, 5 टाइम की निवाज, 7 टाइम की पढ़े निवाज। आज 7 टाइम की निवाज पढ़े। सुबह उठिए 5 बजे, 5 बजे उठ के ससुरे ने चाह करके दिए, मन ने चाह करके दिए निवाज पढ़ के हैं। और आंगने की बारीक तारी है, पोछा मारे है और अब बने जको खानो बना के दिए, ससुरे ने खुलाए, मानस ने खुलाया है, चाबी बना के पिलान लाग रही है। मेरे बेटो पसंद करिए तो मेरे बेटे का मैं सागर हूँ।
बहरहाल रहमान की पहली पत्नी फरीदा ने भादरा थाने में पति और ससुराल पक्ष पर दहेज का केस दर्ज करा दिया है। वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान की mehwish अपने ससुराल में खुश हैं। अब देखना ये होगा कि इस मामले में आगे आगे क्या होता है। News18 के लिए चूरू से मनोज शर्मा की रिपोर्ट।